तेजस्वी यादो जी अगर law and order पर बोलें तेजस्वी यादो विकास पर बोलें तो बड़ा हस्सास पद लगता है उन लोग को अपना विशे चुल लेना चाहिए जाती पर बोलें रंगडारी पर बोलें इन सब कीज़ों बोलें तो ठीक लगता है आज फिर अगर नितिश क नहीं पिछले 25-30 सालों से लेफ्ट की का विशासन था तो हम लोग देखते थे टीमसी के विशासन में देख रहे हैं और एक दो साल जब मैं वहां चुनाव के दवरान था भी तो मैंने देखा था कि वहां पर राजनीक जो है उसमें मतलब हिंसक प्रदर्शनों का बड़ा समावेश है क्यों है ये राजनीतिक समाजिक जो ज्यानी लोग हैं उनके अध्यान का विशाय है मेरे भाई हम कोई बंगाल सरकार के या टीमसी के प्रवक्ता तो है नहीं जो घटना हुई है उससे पूरा समाज इंक्लूडिंग इन बंगॉल सब लोग उद्वेलित है आधा रोज बुलिटन निकाब रहे है क्राइम बुलिटन भीहार में कितने मडर देखी ऐसा है मैंने कल भी कहा दो दिन पहले तेजस्वी आदो जी अगर लॉइन ओडर पर बोलें तो वड़ा हसास पद लगता है उनलों को अपना विशे चुल लेना चाहिए जाती पर बो अब सराब माफिया नहीं दिख रहा था आज फिर अगर नितिश कुमार पल्टी मार कर उनके साथ सरकार बना लें तो फिर उनको विहार में सब अच्छा दिखने लगे लाग एक लाग बार कह चुके हैं जातिकत जनगन्ना के पक्ष में हैं लेकिन जातिकत जनगन्ना लोगों कि विशे में जानकारी मिल सकती है उससे उसका समाधान हो जाए यह जरूरी नहीं है किसको अरे भाई देश है चल रहा है तो कहीं प्रदर्सन होगा कहीं बेल मिलेगा कोई पकड़ा जाएगा कहीं सरकार कुछ कारेकरम की शुरुवात करेगे वहर पर मैं क्या